कांगड़ा जिले के उपमंडल धर्मशाला के तहत सिद्धबाड़ी स्थित गयातो बौद्ध मठ में कोरोना संक्रमण का बड़ा विस्फोट हुआ है। बौद्ध मठ में एक साथ अठानवे कोरोना संक्रमित मामले सामने आए हैं, जबकि जिला भर में कुल 108 मामले सामने आए हैं। गयातो मठ में बौद्ध भिक्षु के कोरोना संक्रमित होने का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। मठ में 25 फरवरी से कोरोना संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। बड़ी बात यह है कि मठ में रहने वाले सभी भिक्षुओं की रिपोर्ट अभी नहीं आई है। अभी तक करीब 124 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। मठ में मौजूदा समय में करीब 350 भिक्षु व स्टाफ सदस्य रहते हैं। जिले में एक ही दिन में 100 से अधिक लोग लंबे समय बाद संक्रमित हुए हैं। दिसंबर के बाद जिले में कोरोना संक्रमण का दौर थमने लगा था। दिसंबर से पूर्व हर रोज 100 से अधिक लोग संक्रमित हो रहे थे। उस समय स्वास्थ्य विभाग रोजाना 1200 से 1500 लोगों के सैंपल ले रहा था। अब विभाग दिन में 100 से अधिक लोगों के सैंपल नहीं ले रहा है। बौद्ध भिक्षुओं के अलावा 10 अन्य लोगों की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी कांगड़ा डॉक्टर गुरदर्शन गुप्ता ने बताया कि जिले में अब तक आठ हजार पाँच सौ पैंसठ लोग संक्रमित हुए हैं और इनमें से आठ हजार एक सौ सैंतीस ने वैश्विक महामारी को मात दी है। उन्होंने कहा कि 219 लोगों का उपचार चल रहा है और 207 की मौत जिला कांगड़ा में कोविड के कारण हुई है। सीएमओ कांगड़ा ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग हर स्थिति पर अपनी पैनी नजर बनाए हुए है। उन्होंने कहा कि गयातो मठ में बढ़ रहे मामलों के चलते उक्त क्षेत्रों को पहले ही प्रशासन द्वारा कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। सीएमओ ने लोगों से मास्क पहनने की अपील की है।
ये एक हमें क्लस्टर जो है कोविड पॉजिटिव केसेस का गैटो मिनिस्ट्री सिद्धबाड़ी से मिला है। अभी तेईस तारीख को कुछ एक दो मामले वहाँ से रिपोर्ट हुए थे, जब हमने इसमें डिटेल्ड कंटेक्ट ट्रेसिंग की और बाकी उनके जो संपर्क में आए लोगों के टेस्ट किए गए, तो ट्वेंटी थर्ड फरवरी ऑनवर्ड्स ये मामले आ रहे हैं। अभी तक हमने वहाँ से 330 विभाग ने सैंपल लोगों के एकत्र किए थे, जिसमें से 154 एक सौ चौवन जो है वो पॉजिटिव पाए गए हैं। फॉर्चुनेटली उनमें से सिर्फ एक ही मामला सीरियस था जिसको हमने टांडा शिफ्ट करना पड़ा। बाकी जितने भी पॉजिटिव लोग हैं वो होम आइसोलेशन में मोनेस्ट्री के अंदर ही हैं और जो नेगेटिव टेस्ट हुए हैं उनको भी क्वारंटीन किया गया है। हमने पहले दिन से ही जिला प्रशासन के सहयोग से उस सारी एरिए को कंटेनमेंट जोन घोषित करवा दिया था। आ, मामले बड़े हैं पर वो एक ही जगह पे एकत्रित हैं। विभाग की इसके ऊपर पैनी नज़र है और एस ओ पीज़ के मुताबिक उनका उपचार किया जा रहा है। जो अभी तक जो है जिला में एट फाइव सिक्स सिक्स पचासी सौ छियासठ कन्फर्म्ड पॉजिटिव केसेस हैं, जिसमें से एट वन फोर फोर इक्यासी सौ चौतालीस लोग जो हैं वो स्वस्थ हो चुके हैं अनफॉर्चुनेट और एक्टिव केसेस की संख्या जो है दो सौ तेरह है।